हेलो फ्रेंड्स वेल्काम बेक टू माई यूटीब चैनल आप सब कैसे हैं उमीद करती हूं आप सब अच्छे होंगे सबसे पहले फेस को क्लीन करना है उसके बाद गुड वाइप्स का रोज टोनर फेस पे अपलाई करना है इसकीन को हाइडरेट करने के लिए और इसके बाद हम गुड वाइप्स का रोज इप सेरम फेस पे अपलाई करेंगे इसकीन पे हलके हाथों से मसाज करेंगे इंसाइट का प्राइमर यूज़ करेंगे हम फेस पे अप्लाई करेंगे और इसको हलके हाथों से पूरे फेस पे लगाएंगे औरेंज कलर करेक्टर यूज़ करेंगे इस्टे कुरिकली का औरेंज कलर करेक्टर हम अंडर आई डार पे एंड माउथ एरिये पे अप्लाई करेंगे ब्रस की हेल्प से हम अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे यह मियोनी स्टूडियो का फाउंडेशन है यह फुल कवरेज देता है मैं इसका लाइफ टेस्ट आपको बताऊंगी और यह 100% वाटर प्रूव है इसको थोड़ी थोड़ी कॉइंटिटी में पूरे फेस पे अप्लाई करें और ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में वेट करकर ही यूज करना है और इसको डेब डेब करके ब्लेंडिंग करें और ब्लेंडिंग अच्छे से करना है जिते अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे मे कब उतना ही अच्छा होगा अच्छा होगा आप देख सकते हो कितनी अच्छी कब रेज देता है यह फाउंडेशन अब मैं आपको लाइब वाटर टेस्ट करके बताऊंगी थोड़ा सा पानी लेके पूरे फेस पे मैंने डाल लिया है और यह आप देख सकते हो कितना भी रगणने के बाद भी फाउंडेशन नहीं रिमूव हो रहा है यह देखो आप यह हंडेट परसेंट वाटर प्रूव है गर्मियों के लिए तो वहती अच्छा है कितनी भी स्वेटेंग होगी पसीना फेस के उपर आएगा लेकिन मेकप रिमूव नहीं होगा अब मैंने व्यूटी प्लेंडर से पानी को ड्राइ कर लिया है डेप डेप करके पूरा अच्छे से यह मैलियो का लूस पाउडर है हम इसको फेस पे अप्लाई करेंगे प्लेस करेंगे ब्राउन जेल लाइनर से आईब्रो को डिफाइन करेंगे आईब्रो को डिफादा अईब्रो को अईब्रो करेंगे ब्रस की हेल्प से एक्स्ट्रा प्रोडेक्ट को रिमूब करेंगे वाइट कंसीलर हम अपने आई लीट पे अप्लाई करेंगे आई शेडो लगाने से पहले अब ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करेंगे अब मैंने पिंग कलर यूस किया है अपनी क्रीज लाइन पे हमें पिंग कलर अप्लाई करना है और उसको अच्छे से ब्लेंडिंग करना है ब्लेंडिंग अच्छे से करना है आई शेडो की ब्रेस की हेल्प से अच्छे से ब्लेंडिंग करें इसी तरह हम अपनी सेकेंड आइस पे भी ऐसे ही अपलाई करेंगे और उसको अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे क्रीज लाइन बनाना है हमें अब मैंने ब्ले कलर यूज किया है हमें ब्ले कलर अपलाई करना है और उसको अच्छे से ब्लेंडिंग करना है अब हमें पिंक कलर लेना है और ब्लेक कलर और पिंक कलर को हमें अच्छे से मर्ज करना है अच्छे से ब्लेंडिंग करना है कि अच्छे से ब्लेक करना है और झाल आप करना है लो लेश लाइन पे हमें ब्लेक कलर अप्लाई करना है उसको अच्छे से ब्लेंडिंग करना है और ब्लेक कलर अप्लाई करने के बाद हमें पिंग कलर भी अप्लाई करना है और उसको भी ब्लेंडिंग करना है लो लेश लाइन पे ब्रस की हेल्प से एक्स्ट्रा जो लूस पाउडर लगाया था उसको हम क्लीन कर लेंगे वाइट काजल लगाएंगे स्विस ब्यूटी का आई लाइनर लगाएंगे तर्मार झाल लगाla झाल लगाईनर मों देंड लगाएंगे hombres ले이시ा क्व एक्वँ दूस P bellyQ ब्रेघरे ञाउ यजिए फस घ्रण से एलवाइंगे स्क्र्ण झाल झाल इनर कॉर्णर पे हाईलाइटर लगाना है आईब्रो बॉन पे हाईलाइटर लगाना है आपको मेरा आई मेकप लुक केसा लगा कमेंट में जरूर बताना और आपको मेरा मेकप लुक आच्छा लगए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें आल पे जिससे मेरे वीडियो के आने वाले नियोटिफिकेशन आपको मिल जाए नॉस कंटूर करेंगे ये एडियेस की कंटूरिंग पैलेट है ब्यूटि ब्लेंडर से ब्लेंड करेंगे और कंसीलर लगाएंगे ये आईस के पास जिससे की हमारा आई-लाइनर किलियर दिखें ब्लशर लगाएंगे नोस पे ब्लोंजर लगाएंगे नोस पे ब्लोंजर के लिए आप आई-शेडो में से डार्क ब्राउन कलर भी यूज़ कर सकते हो ये स्विस्पीटी का हाई-लाइटर है हम अपने फेस के हाई-लाइटिंग पॉइंट पे हाई-लाइटर अप्लाई करेंगे झाल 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 फेकाई लेसिस लगाएंगे लिप्स्टिक लगाने से पहले हम अपने लिप्स को लिप लाइनर से सही सेप देंगे उसके बाद मैंने ये डार्क पिंग कलर यूज किया है किस ब्यूटी का मस्कारा लगाएंगे लो लेस पे एंड अपर लेस पे मेलियो के मेकप फिक्सर से मेकप को फिक्स करेंगे और ये फाइनल लुक है और आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और वीडियो कैसा लगा केमेंट में जरूर बताना और मेरे वीडियो को फुल वाच करने के लिए थेंक यू